हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी। आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। डियर, आज का अभी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ, यह है रेत की भविष्यवाणी, आपके पार्टनर की ट्रू इंटेंशन, ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी, उनका नेक्स्ट एक्शन आपके लिए। कलेक्टिव रीडिंग है डियर, सारे साइन के लोग देख सकते हो, मेल हो, फीमेल हो, मैरिड हो, अनमैरिड हो, सबके लिए है, ठीक है। बिल्कुल पॉजिटिव हो जाए, रिलैक्स हो जाए। यहाँ पे देखना चाहती हूँ कि उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा और वो क्या कुछ फील कर रहे हैं आपको लेकर, ठीक है। बिल्कुल पॉजिटिव हो जाए, रिलैक्स हो जाए। अगर आप नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो, सेपरेशन में हो, बिल्कुल आपके पार्टनर आपसे बातें नहीं कर रहे हैं, बातें भी छुपा रहे हैं, तो क्या कुछ छुपा रहे हैं और क्या कुछ उनका एक्शन होने वाला है। बिल्कुल पॉजिटिव हो जाए, रिलैक्स हो जाए, ओपन माइंड हो जाए, ठीक है। अपने पर्सन के बारे में सोचे, उनका नाम मन ही मन में ले और उनके बारे में सोचे, ठीक है। और यहाँ पे यूनिवर्स एंजल्स गॉड को ग्रेटिट्यूड शो जरूर दें, ठीक है। चलिए, बिल्कुल पॉजिटिव रहें। कृष्ण गोविंद हरि गोपाल बोलो। चलिए, पहले ओम चैंटिंग, पीस और शांति बैलेंस के लिए, स्ट्रेंथ इकट्ठा करने के लिए, लोगों को माफ करने के लिए, एंजाइटी डिप्रेशन से निकलने के लिए, पॉजिटिविटी फील करने के लिए, हीलिंग के लिए ओम चैंटिंग जरूर करें, ठीक है। ओम नमः शिवाय का जाप जरूर करें। इससे थर्ड आई चक्रा ओपन होता है, क्राउन चक्रा ओपन होता है, जिससे आप किसी की भावनाओं को समझ सकते हो, उनको भी मदद कर सकते हो, उनकी कद्र कर सकते हो और लोगों की भावनाओं को देखते हुए खुद को भी बैलेंस कर सकते हो कि मुझे क्या करना है और नहीं करना है। आपके बारे में कोई बंदा या बंदी क्या सोच रहा है, उनसे डिस्टेंस मेंटेन करना है या उनसे दोस्ती करनी है। तो यहाँ पे थर्ड आई चक्रा ओपन होता है, क्राउन चक्रा ओपन होता है ओम चैंटिंग से, पीस और शांति बैलेंस। चलिए अब स्वास्तिक, स्वास्तिक सुख शांति और समृद्धि के लिए, ठीक है। सुख शांति और समृद्धि के लिए हम सब स्वास्तिक बनाते हैं, ठीक है। चलिए, उनका नेक्स्ट एक्शन, उनका मूड क्या है, क्या कुछ फील कर रहे हैं। अगर आप कांटेक्ट में या नो कांटेक्ट में हो, सबके लिए व्यूअर्स, ठीक है। इनकी ट्रू इंटेंशन, डीप फीलिंग्स क्या है, जस्ट प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्कएंजल्स गाइड। जय माँ गंगे, हर हर गंगे, हर हर गंगे, हर हर गंगे। <clears throat> यहाँ पे आपके पार्टनर इस वक्त खामोश है व्यूअर्स, ठीक है, बिल्कुल चुप है, खामोश है, ठीक है।
थोड़ा सा अफसोस भी कर रहे हैं डियर, ठीक है। मेरे व्यूवर्स, आपके पार्टनर थोड़ा सा मुझे लग आपसे भी नाराज हैं, ठीक है। वो कहना चाहते हैं आपसे अपने लाइफ में वो कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं, शायद आप नहीं समझ पा रहे हो। ये लाइफ है, ये जिंदगी है, ये चलना जरूरी है। लेकिन ये पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि उनकी ट्रू इंटेंशन को आप समझें। शायद आप उनकी अब कद्र नहीं करते हो या फिर उनकी फीलिंग्स को नहीं समझते हो, ठीक है। यहाँ पे मुझे जो फोर ऑफ कप्स की एनर्जी दिख रही, वो कहना चाह रहे हैं इनके मन में बहुत सारे निगेटिव थॉट्स भी आ रहे हैं। कभी इनका दिल कहता है सब छोड़ छाड़ के वो आपकी तरफ आ जाएं, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रखते हैं, खुद पर कंट्रोल करते हैं, लेकिन इनके दिल और दिमाग में बहुत ज्यादा स्ट्रेस है, ठीक है। आपको ये बहुत ज्यादा इंतजार करवा रहे हैं, ठीक है। ये क्यों करवा रहे हैं? क्योंकि इनके लाइफ में जो सिचुएशन है वो है थर्ड पार्टी, ठीक है। और आप दोनों के भी जो फाइटिंग हुए हैं थर्ड पार्टी को लेकर पास्ट में, उस वजह से इस वक्त ये पर्सन बहुत ज्यादा अफसोस कर रहे हैं। ये पूरे रात सो नहीं पा रहे व्यूवर्स, रात दिन आपके बारे में सोच रहे हैं, न्यू बिगिनिंग कैसे करूं, क्या एक्शन लूं या ना लूं, ये भी चल रहा है व्यूवर्स, ठीक है। इस रिश्ते की शुरुआत तो हंड्रेड परसेंट ये चाह रहे हैं डियर, ठीक है, एकदम हंड्रेड परसेंट चाह रहे हैं। और ये कहीं ना कहीं देखिए डियर, कुछ प्रॉब्लम्स लाइफ की ऐसी है कि आपसे वो शेयर नहीं कर पा रहे हैं। इस वक्त इनको चारों तरफ से ट्रिगर किया जा रहा है, ठीक है। और ये जितना पेशेंस रख रहे हैं, पेशेंस का बांध इनका टूट रहा है, निकलना चाहते हैं वहां से, ठीक है। इन्होंने सोच लिया है जिस तरह की इस वक्त एनर्जी है, देखिए इनके मन में स्ट्रेस बहुत है, सौरों की भी एनर्जी है, लेकिन ये पर्सन को बहुत ज्यादा फिक्र अब आपकी होने लगी है, ठीक है। उनकी, उनका जो आपके प्रति प्यार है वो बढ़ रहा है और फिक्र आपकी बहुत होने लगी है। अब वो आपको इग्नोर नहीं करना चाहते हैं, इन्होंने इग्नोर आपको किया है, लेकिन इस वक्त पर्सन की जो एनर्जी अंदर से जो एक तरफ है और एक बेचैनी है, और इनको ट्रिगर भी किया जा रहा है, वो ट्रिगर निगेटिविटी भी कर रही है। कुछ वहां के लोग कर रहे हैं, कुछ लोग थर्ड पार्टी है, ठीक है। अब थर्ड पार्टी जिनके लाइफ में जैसे व्यूवर्स आप वैसे ले लो, ठीक है। अंदर से इस रिलेशनशिप पे ये काम करना चाहते हैं, इस रिलेशनशिप में काम करना चाहते हैं, जो भी आप दोनों में दूरियां हैं उसका अब एंड करना एंड करना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन ये पर्सन इस वक्त जो सोच रहे हैं कि कैसे और क्या करूं और जल्द से मैं निकलूं और आपकी तरफ चलाऊं। आपके लिए इमोशंस भी है, प्यार भी है, ठीक है, थोड़ी सी नाराजगी भी है।
डियर, सच्चाई ये है कि ये पर्सन थर्ड पार्टी से निकल नहीं पा रहे हैं। ऑब्स्टिकल जो भी आ रहे हैं, करियर है और थर्ड पार्टी है, वो एक नई शुरुआत चाह रहे हैं दिल से। देखिए, पास्ट में आप दोनों ने बहुत सारे सपने देखे, बहुत समय आपने एक दूसरे को दिया, दिन और रात का पता नहीं चलता था, आप दोनों ने टाइम स्पेंड किया, बहुत खुशियां, बहुत प्यार आप दोनों फील करते थे, ठीक है। रियल और ट्रू लव आप हो, ये अब महसूस कर रहे हैं। शायद उस वक्त जितनी आपसे प्यार करते थे और बीच में जो टावर मोमेंट आया, थर्ड पार्टी इशू आई, ब्लॉकेज आया, अब इनके इन्हें अब एहसास हो रहा है ये जो प्यार है, जो ट्रू इंटेंशन है इनके आपके लिए, वो रियल लव स्ट्रांग हो चुका है और स्ट्रांग हो रहा है। देखिए, इस वक्त ये पर्सन बहुत ज्यादा उस प्यार को, उस पैम्पर को मिस कर रहे हैं, ठीक है। जहां है, जैसे हैं, जिसके साथ हैं, रियलिटी यही दिख रही है कि उन्हें वहां खुशी नहीं मिल पा रही है, वहां घुटन है। और आप दोनों में जो गलत फहमियां हुई है उसके वजह से जो आप में दुनिया बनी है, आपके पर्सन अब चाहते हैं उस दुनिया को खत्म करना और एक नई रिश्ते की शुरुआत करना। ये अब कॉम्प्रोमाइज करना चाहते हैं। बहुत देखिए, इनका ईगो जितना बढ़ रहा है, जितना गुस्सा बढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं ये कहीं इनके अंदर बदलाव भी आ रहा है। इनको पता है कि इनके गुस्से को शांत कौन कर सकता है, इनको प्यार कौन कर सकता है, अनकंडीशनल लव कौन दे सकता है, ठीक है। तो आप दोनों ने जो मिलकर सपने देखे थे, ये सपने को वो पूरा करना चाहते हैं, ठीक है। लगातार ये पर्सन आपके बारे में सोचे जा रहे हैं और ये कैसे निकले, क्या करें, समझ में नहीं आ रहा। और सपने भी पूरा करने हैं और आपके साथ फ्यूचर भी देख रहे हैं। देखिए, जो प्यार, जो पैम्पर, जो खुशी, जो पीस, जो शांति, जो खुशियां आपसे मिलती है वो थर्ड पार्टी से नहीं मिलती है। देखिए डियर, यहाँ पे कुछ के लिए ऐसे भी पार्टनर के लाइफ में कुछ लोग हैं जो आपके अलावा किसी और से इन्होंने रिलेशनशिप बनाया, इवन कि इस वक्त भी उनसे रिलेशनशिप है, बातचीत होती है, लेकिन बहुत ज्यादा फाइटिंग, मतलब, मतलब था या थी, जो भी थर्ड पार्टी था, ये मैरिड भी हो सकते हैं और किसी के पार्टनर ने किसी और के साथ भी रिलेशनशिप बनाया आपके अलावे भी, लेकिन कहीं ना कहीं उनसे भी इन्हें धोखा और चीट मिला। ये सब कुछ देख रहे हैं, जान रहे हैं और अनुभव कर रहे हैं। और यहाँ पे आप दोनों में कंपैरिजन हो रही है, लेकिन ये पर्सन कहीं ना कहीं आपको वेट करा रहे हैं अभी भी व्यूअर्स, लेकिन ये कह रहे कि मुझे निकलना है, इनका दम घुट रहा है व्यूअर्स, ठीक है। आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, सोच रहे हैं इस वक्त क्या करूं और थर्ड पार्टी से कैसे निकलूं। कोई भी थर्ड पार्टी है, इनको पैसे से रिलेटेड मैनिपुलेट कर रहा है या कर रही है व्यूअर्स, ठीक है। किसी के लिए हस्बैंड वाइफ भी है।
देखिए, आपकी, आपने जो इनको रिस्पेक्ट किया है, जिनकी इनकी मतलब कद्र की है, शायद इन, इनको किसी ने नहीं किया। अगर ये मैरिड भी है, अगर पेरेंट्स भी हैं, सब मतलबी हैं। जो भी इनके लाइफ में फ्रेंड बने हैं, जिनसे इन्होंने रिलेशनशिप किया है, सब मतलबी हैं। इनको अब एहसास हो रहा है और ये कंपैरिजन भी करते हुए नजर आ रहे हैं। इस रिश्ते की एक नई शुरुआत चाह रहे व्यूअर्स दिल से, लेकिन कसम कसम है, बेचैनी है, नींद नहीं आती है, एंजाइटी हो रही है, अफसोस होता है। ठीक है, आपको इन्होंने इग्नोर किया, अब ये इग्नोर नहीं करना चाहते, आपकी बात नहीं मानी। डिसीजन लेने में भी इस वक्त मुझे हैंडमैन की एनर्जी दिख रही है, कसम कस की एनर्जी दिख रही है। कैसे निकलूं, क्या करूं, कैसे आपको पैम्पर करूं, गले लगाना चाहते हैं ये पर्सन, आपको बहुत सारा प्यार करना चाहते हैं और दिल से ये माफी मांगना चाहते हैं। ठीक है, वो आपके दोषी हैं, लेकिन इनके मन में जो एक बेचैनी एक तरफ है व्यूअर्स कि कुछ भी हो मैंने ठान लिया है कि वो आपके साथ ही फ्यूचर देखेंगे और आगे बढ़ेंगे और आपकी तरफ बढ़ेंगे। इन्होंने इस वक्त इनके दिल दिमाग में ठान लिया है कि कुछ भी हो आपके साथ ही इनको आगे जाना है। कुछ गलत फहमियां हुई है, कुछ आपने बोला है, है ना, कुछ उन्होंने आपको बोला है, और इस बीच जो गलत फहमियां हुई है, ब्रेकअप हुआ है, उसके बारे में सोच सोच के ये बंदा बहुत ज्यादा स्ट्रेस ले रहा है या ले रही है। ये मेल और फीमेल दोनों हो सकते हैं आपके पार्टनर। अब ये खोना नहीं चाहते हैं। बहुत सारे लाइफ में इनके स्ट्रगल देखते हुए मुझे लग रहा है व्यूअर्स अब इन्होंने समझ लिया है, इतना स्ट्रगल जो इन्होंने देख लिया है शायद ये अकेले सह नहीं पाएंगे। पेशेंस का बांध टूट रहा है। ठीक है, आप यहाँ पे एक तरफ आप खींच रहे हो, एक तरफ टोटलिटी की एनर्जी, एक तरफ थर्ड पार्टी खींच रही है। बीच में ये पर्सन बहुत ज्यादा गिल्ट में है, रिग्रेट में ये फंसा हुआ फील कर रहे हैं, लेकिन ये चाहते हैं आप उनकी बात थाम लो, गले लगा लो। लेकिन इतना दर्द, इतना मतलब आपको इन्होंने जो रुलाया है ना डियर, इस वजह से ये पर्सन आपको फेस नहीं कर पा रहे, लेकिन इनकी इच्छा है आपसे बात करना, इवन कि आपको ये देखना भी चाहते हैं। आपने बहुत वक्त दिया है इनको, उस वक्त को याद करते हुए रात और दिन का पता नहीं चलता था, लेकिन इन्होंने आपके कॉल मैसेज को भी इग्नोर किया। ठीक है, आपके कॉल मैसेज को इग्नोर किया, आपको ब्लॉक किया, लेकिन कोई ऐसा दिन नहीं है डियर कि इन्होंने आपको भुलाया। ऐसा कोई ऐसा दिन नहीं है जो आपको इन्होंने स्पाई नहीं किया, लेकिन आप उनके दिल और दिमाग से कभी नहीं निकले। आज उनको एहसास हो रहा है कि क्यों नहीं आप उनके दिल और दिमाग से निकले, क्यों उन्होंने आपको खोया। अब इनको पाने की तमन्ना जाग रही है, लेकिन एक बेचैनी, एक कसमकस है।
देखिए व्यूवर्स, यहाँ मैं बोलना चाहूँगी कुछ व्यूवर्स, कुछ व्यूवर्स तो मैं देख रही हूँ आप तरफ चाह रहे कि आपके पार्टनर कॉल मैसेज करे, बात करे, लेकिन कुछ मेरे व्यूवर्स देखिए यहाँ पे कुछ लोग व्यूवर्स को मैं देख रही हूँ कि आप दोनों को इस रिश्ते में मतलब प्यार तो है, अनकंडीशनल लव है, लेकिन दोनों एक दूसरे को यहाँ पे इग्नोर कर रहे हो, ठीक है। अट्रैक्शन भी एक दूसरे को है, एक दूसरे से चाहत भी है, पैशनेट एनर्जी भी है, है ना। लेकिन कभी-कभी मेरे व्यूवर्स आप में ईगो आ जाता है, गुस्सा आ जाता है, थोड़ा सा ईगो पे बैलेंस करें, ठीक है, पेशेंस रखें लेकिन ईगो ना लाएं। लेकिन आप चाहते हो, अगर आपने ब्लॉक करके रखा है तो आपके मन में यही चाहते व्यूवर्स कि किसी तरह वो आपसे बात करें। आप भी गले लगाना चाहते हो, आपकी भी एनर्जी है कि वो एक बार कॉल मैसेज करे, बात करे, रीयूनियन हो और गले लगा ले। आप भी व्यूवर्स, आप भी गले लगाना चाहते हो, लेकिन सोच रहे हो, लेकिन ऐसा आपके साथ हो नहीं रहा। व्यूवर्स मुझे लग रहा है हाल में आपके पार्टनर ने एक कोशिश की है, ये सबके लिए नहीं है डियर, कुछ लोगों के लिए है। हाल में आपके पर्सन ने आपकी तरफ कॉल मैसेज तो किया है व्यूवर्स, कुछ व्यूवर्स ने आपने रिस्पॉन्स नहीं दिया, उन्हें अटेंशन नहीं दिया, उन्हें इग्नोर किया, लेकिन आप अंदर से बहुत इमोशनल हो, इमोशंस बहुत है आपके लिए, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आपने अपने अंदर सेल्फ लव को देखा कि जब आप जस्टिस दोगे, कमिटमेंट दोगे, जब क्लियरिटी दोगे तभी हम बात करेंगे। मेरे व्यूवर्स, कुछ व्यूवर्स आपकी ऐसी एनर्जी है, वो चाहते हैं आप उनको गले लगा लो, माफ कर दो। शायद ये पर्सन को रात भर नींद नहीं आती है व्यूवर्स, करवटें बदलते हैं, उठ उठ कर बैठते हैं, अपने बेडरूम में चलते हैं, आपके फोटोज को देखते हैं, आंखें नम हो जाती है, घुटन सी महसूस होती है, लेकिन इस पर्सन के हाथ में अभी जैसे लग रहा है कुछ भी नहीं है। दोनों एक दूसरे के लिए तड़प रहे हो, एक दूसरे से उम्मीद है तुम मनाओ, तुम मनाओ, तुम मनाओ, तुम मनाओ, बीच में किसी में ईगो भी है। ये कोशिश कर रहे व्यूअर्स कॉल मैसेज करने की, बात करने की, एक्शन लेने की। घुटन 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 है इस पर्सन के अंदर। देखिए किसी के पार्टनर अनमैरिड है, जहां मैरिज फिक्स हो रही है, ठीक है, या मैरिज की बात चल रही है, या फिर मैरिज फिक्स हो गई है, ये पर्सन घुट रहे हैं कि आपके सिवा किसी और को ये नहीं देख सकते। कुछ लोग अनमैरिड भी हैं, ठीक है, या फिर सिंगल या हो सकता डिवोर्स भी है आपके पार्टनर, जहां इनकी मैरिज फिक्स हो रही है, कमिटमेंट की बात चल रही है, कहीं कमिटमेंट फिक्स हो गई, ये घुटन सी इन्हें महसूस हो रही है। ये पर्सन जिनसे कमिटमेंट हुई है, जिनसे मैरिज की बात हो रही है व्यूवर्स, यहाँ किसी की कमिटमेंट हो चुकी है, ये पर्सन उनसे भी बात करते हैं, दिल रख रहे हैं, लेकिन दिल से उनसे बात नहीं करते हैं।
ठीक है? ये बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं आपके लिए, कुछ एक्शन लेना चाहते हैं। पूरी ज़िंदगी का सवाल है, इतनी घुटन से कोई कैसे जी सकता है? बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है इस पर्सन को आपको भुलाना। रियल और ट्रू लव आप ही हो व्यूवर्स, ठीक है? प्यार, रिस्पेक्ट, पैम्पर जो आपसे मिला, जो पीस और शांति, सुकून आपसे मिला, नहीं मिल रहा इन्हें। गले लगाकर आपसे कुछ बयां करना चाहते हैं, शायद उन पर आप विश्वास नहीं कर पा रहे हो। बहुत फिक्र हो रही है आपकी। देखिए, मुश्किलें तो बहुत है, लेकिन इस वक्त इस व्यूवर्स के अंदर आपके लिए सिर्फ़ प्यार और प्यार, सिर्फ़ प्यार। आपसे सिर्फ़ चाहिए तो सिर्फ़ प्यार, वो पैम्पर, वो सपोर्ट। देखिए, उनका नेक्स्ट एक्शन जो है ना, ये जिद पर है। इन्होंने ठान लिया है कि आपके साथ ही आगे बढ़ना है। वो आपको ऑफ़र करना चाह रहे हैं, एक न्यू बिगिनिंग चाह रहे हैं, आपके साथ एक नई शुरुआत चाह रहे हैं। इतना तो जिद इस पर्सन के अंदर है व्यूवर्स। किसी तरह इस वक्त की सोच है, किसी तरह थर्ड पार्टी से निकलकर वो आपकी तरफ़ आ जाए। जोडियक साइन देखा जाए व्यूवर्स तो ये टॉरस हो सकते हैं, जेमिनाई हो सकते हैं, लिब्रा हो सकते हैं, सैजिटेरियस हो सकते हैं, ठीक है, स्कॉर्पियो, कैंसर, जेमिनाई, एरिस। मुझे जो साइन दिख रहे व्यूवर्स मैंने वो बताया, लेकिन ऑल साइन के लिए है, कलेक्टिव रीडिंग है, ठीक है। हम्म व्यूवर्स, यहाँ पे आपके पार्टनर आपके फोटोज, आपके मैसेज, ठीक है, आपने टेक्स्ट किया, कॉल किया, मैसेज किया, आपके फोटोज को बार बार देखते हैं, ये डिलीट नहीं करते व्यूवर्स, ठीक है। आपके फोटोज को देखकर आँखों में आँखें डालकर बातें करते हैं, लेकिन इमोशंस को दबाते हैं व्यूवर्स। लेकिन इस वक्त जो बेचैनी है, कसमकस है, कुछ भी हो वो आपके साथ ही आगे जाएँगे। यहाँ मुझे लेटर्स दिख रहे हैं, ठीक है, आर के, ठीक है, के है, आर पी ए आई, एल एफ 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 से भी किसी का होगा व्यूअर्स, ठीक है। ये लेटर्स मुझे यहाँ पे दिख रहा है व्यूअर्स, ठीक है। देखिए नेक्स्ट एक्शन है कि इन्होंने ठान लिया इस वक्त बहुत जबरदस्त इनकी जो एनर्जी है गुस्से की है, एंजाइटी की है और आपकी तरफ बढ़ने की है, थर्ड पार्टी से निकलने की है और आपका सपोर्ट, आपका प्यार चाहिए। इस वक्त पर्सन ने ये ठान ली है। इस वक्त इनके दिल और दिमाग में है कि आपकी तरफ बढ़ना है, बहुत जल्दी आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं, आपकी तरफ एंट्री करना चाह रहे हैं, लेकिन इनके ऊपर जो थर्ड पार्टी का प्रेशर है वो बहुत ज्यादा है व्यूअर्स। सबसे ज्यादा इनके अंदर की जो इनर पीस है वो बिल्कुल नहीं मिल पा रही और ना ही वो कोई डिसीजन ले पा रहे, लेकिन इनके दिल और दिमाग में है वो सिर्फ और सिर्फ आप के साथ ही आगे जाएँगे और किसी के साथ नहीं। इनको वक्त के साथ जो समझ में आ रहा है व्यूअर्स, जो कंपैरिजन कर रहे हैं आप में और थर्ड पार्टी में या फिर कल में और आज में, इन्होंने बहुत कुछ खो दिया है। खोने का डर, पाने की चाह, एक बेचैनी मिलने की, एक न्यू बिगिनिंग करने की। तो इस पर्सन के अंदर ये है कि कुछ भी हो वो आपके साथ ही आगे जाएँगे व्यूअर्स, ठीक है। तो देखिए इनकी एनर्जी बहुत मूड स्विंग हो रही है, बहुत डिस्टर्ब है, ठीक है, बहुत ज्यादा ये डिस्टर्ब है। तो प्लीज मैं यहाँ बोलूंगी व्यूअर्स, आप स्ट्रेस ना लें। मैं जान रही हूँ कि आपकी भी एनर्जी है पाने की, प्यार की, चाहत की, उनकी जरूरत की, चाहे हस्बैंड हो, वाइफ हो, क्रश हो, लवर हो, सोलमेट हो, ट्विन हो, आप जो भी हो, लेकिन दोनों की चाह मैं देख पा रही हूँ यहाँ पे कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा है। उम्मीदें दोनों को एक दूसरे से है। एंजल्स प्लीज गाइड करें, इसका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। चलिए एंजल्स प्लीज, एंजल्स प्लीज गाइड करें, एंजल्स प्लीज गाइड करें। हम्म, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, आहा, आप हो सकते हो व्यूअर्स, आप अपने करियर के ऊपर फोकस कर रहे हो, ठीक है। देखिए तभी तो एनर्जी आई है। कहीं ना कहीं आप अपने करियर के ऊपर, पेंटिकल्स के ऊपर हार्ड वर्क कर रहे हो, नॉलेज गेन कर रहे हो, ठीक है। आपके अंदर जो स्ट्रेंथ, जो पावर आई है उसके बारे में सोचे, लेकिन ये खुश हैं, ठीक है, ये खुश है ये पर्सन कि आप लाइफ में आगे बढ़ रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं व्यूअर्स नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी यहाँ पे आपके पर्सन आपकी तरफ बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, एक्शन लेने वाले व्यूअर्स। देखिए एक्शन की एनर्जी आ गई, एक्शन the fool की एनर्जी, बहुत जल्द ये एक्शन लेंगे, ठीक है। आप टेंशन मत लो, ये बढ़ने की ही एनर्जी, बहुत जल्द बढ़ रहे हैं व्यूअर्स, ठीक है, बहुत जल्द ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। The fool की एनर्जी आ गई, बहुत अच्छी अच्छी कार्ड्स आ रहे हैं, ठीक है, ये एक्शन लेंगे। The fool की एनर्जी आ गई और नाइट ऑफ वॉन्ड्स की पैशनेट एनर्जी भी है, चाहत है और आपकी तरफ ये बढ़ भी रहे हैं। एक्शन होगा एंजल्स, कब तक एक्शन, थर्ड पार्टी इशू है व्यूअर्स देखिए, मैं क्या बोलूँ? द सन की एनर्जी बहुत पॉजिटिव वाइज बहुत जल्द। देखिए, बहुत जल्द बहुत जल्द बहुत जल्द बहुत जल्द। थर्ड पार्टी इशू देखिए क्या इनकी एनर्जी है, आप देख लो। थर्ड पार्टी इशू और ये देखिए, क्या इन्होंने अपना हाल करके रखा है, देख लो आप भी। देखिए, इधर भी कार्ड दिख रहा है ऑप्शन ऑप्शन अभी भी है, ऐसा नहीं, लेकिन खुश नहीं है। तो व्यूवर्स यहाँ पे मैं देखना चाहूँगी, ओहो, क्या बात है। देखिए देखिए व्यूवर्स टेन ऑफ़ कप्स की एनर्जी आपके साथ फैमिली देख रहे हैं मैरिज करना चाहते हैं, घबराइए नहीं, आपको बहुत जल्द कमिटमेंट मिलने वाला है, लेकिन करेंट एनर्जी में एंजाइटी में है डिप्रेशन में है एंजाइटी ओवर थिंकिंग करना the devil की एनर्जी में है। आप देख रहे हो व्यूवर्स क्या एनर्जी कॉल मैसेज आने वाला है व्यूवर्स ठीक है? रिवर्स में है, फिर भी आप थोड़ा वेट कीजिए, ठीक है? मुझे लग रहा है eight number ten number very important ठीक है? मिनट, घंटे, सेकंड और दिन व्यूवर्स आपसे मैरिज करेंगे, आपकी तरफ़ बढ़ेंगे, आपको कमिटमेंट देंगे एंजाइटी डिप्रेशन the devil की एनर्जी स्मोकिंग करना, गुस्सा करना, खुद को ट्रिगर करना मैनुपुलेट करना। तो देखिए, आप लोग को बहुत सॉलिड ऑफ़र आने वाला है व्यूवर्स देखिए commitment marriage commitment marriage offer मिलने वाला है और आपके पर्सन आपकी तरफ़ बढ़ रहे हैं the full की एनर्जी है एक्शन लेने की एनर्जी है। तो बहुत पॉजिटिव वाइब्स आ रही है, ठीक है? मुझे लग रहा है व्यूवर्स आप थोड़ा वेट कीजिए। वन नंबर किसी के लिए खास हो सकता है टेन और नाइन नंबर खास हो सकता है, ठीक है? एट नंबर खास हो सकता है। तो मिनट, घंटे, सेकंड, दिन भी होंगे डियर, लेकिन थोड़ा पेशेंस रखिए। आपके पार्टनर की जो हेल्थ है, हेल्थ भी खराब कर रहे हैं सोच सोच कर, ठीक है? तो उनके लिए भी हीलिंग प्रोवाइड करें, ठीक है? चलिए तो ये थी आपके पार्टनर की ट्रू इंटेंशन, उनकी डीप फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी, उनका नेक्स्ट एक्शन। वीडियो अगर अच्छी लगे डियर तो लाइक शेयर कमेंट करें। Thank you so much and God bless you.